धरती से चांद के बीच की दूरी तीन लाख तिरासी हजार किलोमीटर है। चौदह जुलाई को लॉन्च होने वाला चंद्रयान तीन इस दूरी को करीब बयालीस दिनों में पूरा करेगा। कई जटिल प्रक्रियाओं से होते हुए चंद्रयान तीन तेईस अगस्त 2023 को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव इलाके में सॉफ्ट लैंडिंग करेगा। वैसे तो नासा अपने स्पेसशिप को चंद्रमा पर चार दिन से हफ्ता भर के अंदर भी पहुंचा सकता है, मगर धरती के चारों तरफ घुमाकर अंतरिक्ष यान को गहरे स्पेस में भेजने की प्रक्रिया सस्ती पड़ती है, इसलिए चंद्रयान तीन को इतना समय लग रहा है। नासा की तुलना में isro के प्रोजेक्ट सस्ते होते हैं। isro के पास अभी नासा की तरह बड़े और ताकतवर रॉकेट नहीं हैं जो चंद्रयान तीन को सीधे चांद के ऑर्बिट में भेज सकें। चंद्रयान तीन ने 17 जुलाई को पृथ्वी की दूसरी और 18 जुलाई को पृथ्वी की तीसरी कक्षा में सफलतापूर्वक प्रवेश किया था। चंद्रयान तीन तब पृथ्वी से इक्यावन हजार चार सौ किलोमीटर गुना 228 किलोमीटर दूर स्थित पृथ्वी की कक्षा में मौजूद था। पृथ्वी की कक्षा में चंद्रयान तीन के कुल पांच इंजेक्शन ऑर्बिट हैं। पांचों की फायरिंग पूरी होने के बाद चंद्रयान तीन पृथ्वी की कक्षा से बाहर निकल गया। isro के वैज्ञानिकों के अनुसार ये प्रक्रिया 31 जुलाई और 1 अगस्त के मध्य रात्रि को हुई। isro के अनुसार चंद्रयान तीन अब पृथ्वी के तीसरे और चौथे ऑर्बिट के बीच एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में ऑर्बिट रेजिंग प्रोसेस के जरिए भेजा जा रहा है। चंद्रयान तीन का ऑर्बिट बढ़ाने के लिए सही समय में अगली फायरिंग प्लान कर ली जाती है। चंद्रयान तीन चंद्रयान दो का ही संशोधित रूप है। खासतौर पे पिछली बार लैंडर के लिए जिस तकनीक का इस्तेमाल किया गया था उसमें अब बहुत बदलाव हुए हैं। चंद्रयान दो में विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर शामिल थे, जबकि चंद्रयान तीन में एक अलग लैंडर मॉड्यूल, प्रोपल्शन मॉड्यूल और एक रोवर है। चंद्रयान तीन की लॉन्चिंग के साथ ही भारत चंद्रमा की सतह पर अपना अंतरिक्ष यान उतारने वाला विश्व का चौथा देश बन जाएगा। अब तक चंद्रयान तीन की गतिविधि पूरी तरह से सामान्य है और दुनिया उसे चांद की सतह पर देखने को आतुर है।